नमस्कार। तो राजस्थान का नोटिफिकेशन आ गया है राजस्थान काउंसलिंग का। और just to tell you guys, ये होती है राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट Raj NEET U G बीस बाईस डॉट इन। ठीक है, ये धीरे धीरे भरता रहेगा और आपकी इन्फॉर्मेशन आती रहेगी। पार्ट वन पार्ट टू कुछ खास नहीं होता, मतलब कुछ कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। Part one is basically basic registration and part two is subsequent registration. पहले नोटिफिकेशन पे नज़र डालते हैं, फिर आपको एक अंदर की बात बताऊंगा। तो फॉर्म जो है वो थर्टीन्थ मतलब कि आज से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। और जैसा मैंने कहा कि ये है, तो ये क्लिक करके देख लेते हैं कि स्टार्ट हो गया कि नहीं हो गया है। अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, तो अभी तेरह तारीख की सुबह सुबह हुई है ना, तो वरना पहले ये इसको दबाना है आपने, बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है, इसमें फिर डिटेल्ड होती है। ये दोनों काम होंगे। अभी तक देखिए कुछ और क्लिकेबल नहीं है। इन्फॉर्मेशन बुकलेट है, उस पर भी नज़र मारेंगे, ठीक है। तो पहले इसको और देखते हैं कि क्या चल रहा है। और सीट मैट्रिक्स वो कह रहे हैं कि सोलह तारीख को आएगी, तब तक आप कर लीजिए, अट्ठारह तारीख तक ये फॉर्म भर लीजिए, पाँच दिन का समय दिया है। स्टार्टिंग में खाली दो हज़ार रुपये लेते हैं, लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे नज़र आ रही है, अभी मैं आपको नीचे दिखाता हूँ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा बिफोर the board, ये हमें सबको जयपुर आना पड़ता है। जो भी देखिए आप, वही कोई भी कैटेगरी या कोई भी रिजर्वेशन आप ले रहे हैं उसके लिए, सो चाहे पी डब्ल्यू डी ले रहे हैं, डिफेंस ले रहे हैं, एन आर आई ले रहे हैं, या S C S T O B C वगैरह वगैरह, ठीक है ना। रजिस्ट्रेशन फीस जैसा मैंने कहा दो हज़ार रुपये होती है वैसे तो। इंटरेस्टिंग बात अब ये आ रही है कि शायद ये जो एक लाख रुपए का Security deposit लेते हैं ना, ये भी राउंड वन से पहले ही लेने वाले हैं। देखिए आज तक कभी ऐसा नहीं होता था, लेकिन प्राइवेट के लिए वन लाख और गवर्नमेंट के लिए टेन थाउजेंड रुपीज़ ये पहले लेने वाले हैं। अक्सर ये पैसे राउंड टू से पहले लिए जाते थे। That means कि डीम्ड और यूपी के अलावा अब तीसरा राज्य राजस्थान हो गया है जिसमें राउंड वन से पहले ही आपसे पैसे लिए जाएंगे। लेकिन मैंने ब्रोशर देख लिया, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। घबराने की बात नहीं है, राउंड वन फिर भी फ्री एग्जिट है, तो फ्री एग्जिट वाला फंडा तो रहेगा, लेकिन पैसे पहले देने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर ये पूरी प्रोसेस है, आप आराम से देख लीजिए। मैंने स्लो कर रखा है, मैं बोलूँगा तो भी फर्क नहीं पड़ेगा। इंटरेस्टिंग बात यह है कि राजस्थान में अब राउंड टू भी ऑफलाइन होने लग गया है। और राजस्थान ना क्लोज स्टेट इस मामले में होता है कि round one is only for Rajasthan domicile, और राउंड टू से ही बाहर वाले अलाउड हैं, provided there is a seat available after exhausting state merit list. इस लाइन का ना मतलब हमें समझ नहीं आता, मतलब कि राजस्थान में अगर दो सौ नंबर का बच्चा है और बाहर वाला बच्चा पाँच सौ नंबर का है, तो भी पहले राजस्थान के बच्चों को सीट दी जाएगी, फिर आपको दी जाएगी। और राजस्थान में राउंड टू ही ऑफलाइन होने वाला है, जो कि जयपुर में होता है। ऑफलाइन का ना बड़ा फर्क पड़ता है। फर्क यह पड़ता है कि जो राजस्थान के आसपास रहते हैं वो तो पहुंच पाते हैं, पर जब हम दूर रहते हैं तो हम पहुंच नहीं पाते उस <clears throat> offline counselling में, राइट। <clears throat> तो ये इधर से हेल्प करता है राजस्थान और आसपास के लोगों के लिए। और जैसे कोई असम का या समझ लीजिए थोड़ा और दूर का, उड़ीसा के बच्चे हैं जिनको वैसे राजस्थान पसंद है, लेकिन जस्ट बिकॉज की राउंड टू के लिए भी आपको जाना पड़ेगा तो आप जाते नहीं हो। जिस तरह यूपी ने कर रखे ना, राउंड वन में आपको जो डीडी देना होता है और डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना होता है, उसके लिए आपको फिजिकली यूपी आना पड़ता है और बच्चे को भी आना पड़ता है। तो कभी कभार लोग ये आलस ही खा जाते हैं। जैसे मेरे पास लास्ट ईयर तो क्लाइंट थे असम का, अब नॉर्थ ईस्ट में तो वैसे गिने चुने कॉलेज है, तो वो ने यूपी मिल सकता था, रीजनेबल फीस में मिल सकता था, चार सौ मार्क्स थे, पर सिर्फ यूपी इसलिए नहीं आते कि भाई जाना पड़ेगा बच्चे को लेके और फ्लाइट की टिकट वगैरह पचास हज़ार खर्चा हो जाएगा। तो राजस्थान में राउंड टू ही ऑफलाइन है। आपको ब्रोशर में क्विकली दिखा देता हूँ, सब लिखा हुआ है, चालीस पेज का छोटा सा ब्रोशर है। आ, सबसे पहले जैसा कि हम जानते ही हैं, ये राजस्थान के सारे के सारे कॉलेजेस हैं जो राजस्थान में फेमस। ये कुछ प्योर गवर्नमेंट कॉलेज हैं, जैसा कि जानते हैं कुछ ऐसे कॉलेज होते हैं जिसमें सरकारी कॉलेज में मैनेजमेंट सीट होती है जिसकी फीस आठ लाख रुपए होती है। आपको मैं लास्ट की दिखाऊंगा। तो वेरी फेमस, सबसे हिट कॉलेज एसएमएस जयपुर, बहुत पुराना, ठीक है। उसके बाद जो जिसके नाम से जाना जाता है, जिसे कहते हैं ना राजस्थान मेडिकल एजुकेशन में, तो ये पहले जो है प्योर गवर्नमेंट है जिसमें कोई गवर्नमेंट के अंदर मैनेजमेंट सीट नहीं है। सबसे पुराना जयपुर का, फिर एक जोधपुर का, बीकानेर, उदयपुर, अजमेर और कोटा वाला जो हो गया वो इसी के अंडर आता है। इसके अंदर भी आप देखेंगे जो प्योर जयपुर, जोधपुर, बीकानेर है उसमें कोई एनआरआई सीट नहीं है। तो they are like historic colleges of Jaipur और उस राजस्थान, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, इन तीनों में भी एनआरआई सीटें हैं, लेकिन इसमें कोई मैनेजमेंट सीट नहीं है। फिर हम दूसरे में आ जाते हैं जो राजस्थान में ये सारे खुले हुए हैं, बाड़मेर में भरतपुर, भीलवाड़ा, चूरू, डूंगरपुर, पाली, सीकर, ढोलपुर, जो कि सरकारी आते हैं जिसमें प्योर गवर्नमेंट सीट भी होती है, नौ लाख फीस वाली मैनेजमेंट सीट होती है और फिर एनआरआई फीस भी होती है, ठीक है। यहाँ से शुरू होती है सरकारी ईएसआई, तो हम जानते हैं ईएसआई के रूल को फॉलो करता है, ईएसआई अलवर या गवर्नमेंट सीट है या ईएसआई कोटा जाएगा आपको ऑल इंडिया से मिल जाएगा, मतलब एमसीसी काउंसलिंग सॉरी। प्राइवेट में जैसा हम जानते हैं उदयपुर में है, अमेरिकन है, अनंता है, गीतांजलि के दो कैंपस हैं अलग अलग, उसमें एक कैंपस के अंदर गवर्नमेंट फीस की सीटें कुछ होती हैं। उसके बाद दो पैसिफिक के कैंपस होते हैं, एस एन तांतिया गंगानगर में नया आया था, और जयपुर के एरिया में तीन है, Mahatma Gandhi medical college, JNU और निम्स। सो ब्रॉडली अगर आप देखेंगे ना, ये राजसमंद भी उदयपुर ही है, तो ब्रॉडली सारे राजस्थान के प्राइवेट कॉलेज या तीन जयपुर में हैं और एक दो तीन चार पाँच छः उदयपुर में और एक श्री गंगानगर में है। टोटल मिला के राजस्थान में रफली स्पीकिंग अराउंड चार अड़तीस सौ मेडिकल सीटें बन जाती हैं for such a high population, ठीक है। ये सीट मैट्रिक्स हो गया, ये बीडीएस का सीट है। जैसा कि हम जानते हैं सरकारी कॉलेज BDS का एक भी नहीं है, सिर्फ जो आर यू एच एस है वो थोड़ा सा आता है। हर कॉलेज में खैर गवर्नमेंट सीट दे रखी है राजस्थान में, और कुछ कुछ सीटें मैनेजमेंट की हैं, राइट। ऐसा कुछ नहीं है, इसमें लाइन में आपका समय ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है, चलते जाते हैं। जैसा कि मैंने कहा, अभी जब आप वो ये भरेंगे वन एंड टू ये वाला, तो आप कितने गया ये रहा, दो हज़ार रुपये देंगे जनरल कैटेगरी वाले, बारह सौ रुपये देंगे S C S T S T A category वाले। और राजस्थान में ये भी होता है कि अगर ढाई लाख से आपकी कम इनकम है तो आपके, आपको ये पैसे भी नहीं देने पड़ते हैं। ओके, बेसिकली अगर आप जनरल कैटेगरी है तो भी आपका काम बारह सौ में हो जाएगा, ठीक है। और ये तो भाई ये गवर्नमेंट फीस चली गई। इंपॉर्टेंट डेट्स सारी वहाँ पर देख ली है, एलिजिबिलिटी कुछ नहीं है, हम सबको जानते हैं, जो भी नीट में बैठा है वो इसके लिए एलिजिबल है। ये अब बात करते हैं कि कौन है जो राजस्थान का डोमिसाइल होता है। ये मैं हर साल डिस्कस करता हूँ। ये आपका राजस्थान का डोमिसाइल क्राइटेरिया हो जाता है। वो लोग जो राजस्थान में लगातार दस साल से रह रहे थे और कैंडिडेट ने भी पाँच साल पढ़ाई की थी राजस्थान में, जो राजस्थान का बोनाफाइड बोनाफाइड रेजिडेंट हो और बाहर पढ़ने जा रहा हो, वो भी राजस्थान डोमिसाइल में आता है। That means आप राजस्थान में पैदा हुए थे पर पिछले कई सालों से आप बाहर रह रहे हो, तो भी आपको ये वो मिलता है। थर्ड से लेके सारा तो देखिए वही आ जाता है, employee of government, paramedical, defence, sorry paramilitary, जो उस तरह के लोग होते हैं ना, मतलब सरकारी लोग, तो ये आप लिस्ट देख सकते हो। पैरामिलिट्री, वही जज ऑफ राजस्थान कोर्ट कहीं ट्रांसफर हो गया है, तो ये कॉमन जो दस हैं, तो इसमें सबसे जो शायद मैं कहूँगा लूज है फ्यूचर अगर कोई देख रहा है कि अगर आप बॉर्न राजस्थान डोमिसाइल हो और लेट से आपने रह रहे हो आप दिल्ली में या किसी और स्टेट में, तो भी आपको मिलता है। बाकी हम सारे नंबर ग्यारह में आते हैं, इसे हम अदर्स बोलते हैं। जब हम फॉर्म भरते हैं ना तो हम अदर्स होते हैं एलिजिबिलिटी। और ये देखिए, but considered for allotment against vacant seat after exhausting state merit list during और आफ्टर राउंड टू। और अगर आपके पास वही एनआरआई एलिजिबिलिटी है तो एनआरआई एलिजिबिलिटी में जो ये वाली सीटें हैं राजस्थान में वो आप ले सकते हैं, जो कि सेमी गवर्नमेंट कॉलेजेस में होती हैं और प्योर गवर्नमेंट में भी होती हैं। आपने नोट किया होगा कि प्राइवेट कॉलेज में एनआरआई सीटें है ही नहीं, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज की मैनेजमेंट सीट की फीस ही इतनी ज़्यादा है कि वही एनआरआई के बराबर हो जाती है। अभी आपको दिखाता हूँ पिछले साल की, अभी इस साल की फीस आई नहीं है, ठीक है। तो आगे बढ़ते रहते हैं। बाकी सबको मालूम है, जब फॉर्म भर दोगे तो चॉइस फिलिंग वगैरह हो जाएगी। अब जो मैंने आपको बताया, जो मुझे फ़र्क लग रहा है ना कि जो उसमें ये इन्होंने डाल दिया ना कि वन लाख रुपीस हमको देने हैं बाईस तारीख से बाद में, चॉइस लॉकिंग से पहले, ठीक है। ये एक नई चीज़ है।
चलते जाओ चलते जाओ। बॉन्ड होता है राजस्थान में, अगर ऑल इंडिया कोटा से कोई राजस्थान भरता है तो दो साल का बॉन्ड या पाँच लाख का, तो ये मैं हम हमेशा कहते हैं जो हमारे गवर्नमेंट वाले क्लाइंट्स होते हैं कि देख देखिए राजस्थान का कॉलेज लेने के लिए दो साल या पाँच लाख, तो राउंड वन फ्री एग्जिट रहेगा, कोई टेंशन नहीं है, सेम जो एमसीसी के रूल होते हैं। हाँ, बट ये है कि ये वन लाख रुपीज़ पहले जमा करा रहे हैं इस बार, पता नहीं क्यों, ठीक है। लॉजिक मेरा यही कहता है कि एक लाख रुपए देने के चक्कर में ना जो कुछ लोग मजाक नहीं करते, देखिए वो हर, हर जबकि फ्री एग्जिट है तो लोग दो हज़ार को देख के, और मेरे भी काफ़ी क्लाइंट होते थे राजस्थान के ही, दो हज़ार में बात है, भर दिया फॉर्म, प्राइवेट कॉलेज की सीट चाहिए नहीं चाहिए, बस भर दिया, सीट खराब कर दी। एक लाख रुपए में चाहे वो फ्री एग्जिट है, चाहे वो वापस पैसे आ जाएंगे, बट एक बार पैसे दे देते हो ना, आते हैं वापस चार महीने में, छः महीने में। तो जहाँ पर भी ऐसा लाख रुपए जमा कराने पड़ते हैं ना, लोग तो आलस खाते हैं। तो बस यही पर्पज़ है पहले पैसे लेने का, इसलिए डीम्ड भी पहले पैसे लेती है। यूपी खैर एडमिशन के लिए फिर से सिंपल नॉर्मल एडमिशन लोगे, सारे फॉर्म दे दोगे भाई। राउंड वन के बाद राउंड टू तक अपग्रेडेशन अलाउड होती है, टू टू मॉपअप नहीं है, टू के बाद तो आप बाहर हो जाओगे या थ्री में बैठोगे। मैंने कह दिया कि राजस्थान में राउंड टू भी ऑफलाइन होता है जयपुर में, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो फिर ये सारे परफॉर्मा हैं, कोई खास नहीं है। एनआरआई के डॉक्यूमेंट्स भी दे रखे हैं जो लोग एनआरआई के लिए एलिजिबल हैं। अब आपको दिखाता हूँ जैसे जैसे काउंसलिंग बढ़ेगी यहाँ पर ये लोग इंफॉर्मेशन और डालेंगे। तो लास्ट ईयर की दिखा रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान रखिएगा, दो हज़ार इक्कीस की फीस से आपको आइडिया लगेगा। देखिए इतना बढ़िया सा डॉक्यूमेंट आ जाता है राजस्थान की वेबसाइट पे, और ये अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में देते हैं, देते हैं। तो रफली स्पीकिंग देखिए, जो एक अमेरिकन उदयपुर है, राजस्थान के बच्चों के लिए पंद्रह लाख रुपए फीस थी साल की। और जो हम बात कर रहे थे ना मैनेजमेंट सीट, जो ये सीट मैट्रिक्स में आया था ऊपर ये वाली फीस, तो मैनेजमेंट फीस जो है वो पहले ही कई डीम्ड यूनिवर्सिटी से ऊपर है। तो राजस्थान की मैनेजमेंट फीस वही लेता है वेरी फ्रैंकली जिसको डीम्ड में भी नहीं मिल रहा होता एडमिशन, मतलब नंबर बहुत ही कम होते हैं वन। और आप नॉर्थ में रहना चाहते हो तो दो क्राइटेरिया है, जैसे आपके नंबर दो सौ की रेंज में है तो या तो आप तमिलनाडु की ले लीजिए डीम्ड यूनिवर्सिटीज़, या हम राजस्थान की ले लेते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा फ़र्क होता है। ये ना मैनेजमेंट सीटें जो प्राइवेट की फीस देखो आप, चौबीस लाख रुपए थी और हॉस्टल दो लाख रुपए साल का अलग, ठीक। ये हो गया अमेरिकन, अनंता भी बाईस लाख, पंद्रह लाख नॉर्मल। फिर गीतांजलि छब्बीस लाख रुपए, छब्बीस लाख, जी हाँ। नॉर्मल ट्यूशन फी भी बीस लाख राजस्थान के बच्चों के लिए, ठीक है। बैंक गारंटी का मतलब ये होता है कि ये लोग हमेशा बैंक गारंटी मांगते हैं, पूरी फीस दे दोगे ना उस बात की।
जीएमसी बाड़मेर, अभी तो सरकारी शुरू हो गए, तो सरकारी में जैसा कि हम जानते हैं कि आठ आठ लाख रुपए फीस होती है, जो गवर्नमेंट कोटा होता है तो ये तो बहुत ऊपर ही कट ऑफ जाती है, और ये सब सीटें तो राजस्थान के बच्चे खा जाते हैं। एनआरआई की भी अगर फीस देखोगे तो रीजनेबल है, बत्तीस हज़ार डॉलर, देखिए अस्सी रुपये का डॉलर चल रहा है, सो नाना करते हुए भी अस्सी इंटू तीस लेंगे तो पच्चीस लाख साल की ये एनआरआई फीस भी है। हाँ, बट ये है कि आप इन कॉलेजेस में पढ़ रहे हो, राइट? तो जितने भी ऐसे कॉलेजेस थे जीएमसी, सबकी जो एनआरआई फीस है वो तकरीबन तकरीबन एक जैसी थी, ठीक है ना। तो ये एक आ गया पर सेमेस्टर, जैसे उन्होंने बोला पंद्रह हज़ार, तो तीस हज़ार वही पर ईयर होती है। हाँ, बस ये फिलहाल आपको दिखा रहे हैं कि आपको इतना देना है स्टार्टिंग में, लेकिन जो फीस है वो तीस हज़ार डॉलर आप रफली मान के चलिए, ठीक है ना, जो सेमी गवर्नमेंट हो गए। ऑफ कोर्स जो रियली सरकारी फीस है उसकी तो बात ही नहीं, सत्तावन हज़ार रुपये होती है, लेकिन एनआरआई फीस हर जगह वही बत्तीस हज़ार डॉलर है, ठीक है ना। तो ये सारे हम जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं, आपको बाकी प्राइवेट दिखाऊंगा। जी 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 सारे वही हैं, इसमें कुछ खास डिफरेंस नहीं है। देखिए जे एन यू आ गया, अभी लास्ट ईयर की थी, बीस लाख रुपए नॉर्मल फीस, पच्चीस लाख पचास हज़ार रुपये मैनेजमेंट फीस, ठीक है जी। और लास्ट ईयर सारी फिटें फीस सीटें भर गई थी। छोटा सा आ गया जो ये जयपुर वाला हो गया ना, पच्चीस लाख रुपए साल की फीस। उसके बाद फिर से अब हमने देख ही लिया सरकारी में Mahatma Gandhi medical college, great college, one of the top colleges of North India, पंद्रह लाख रुपए नॉर्मल फीस, छब्बीस लाख रुपए मैनेजमेंट फीस, एक भी सीट नहीं बचती है। साथ में ये पोस्ट डेटेड चेक भी लेते हैं, सब इन्होंने लिखा हुआ है। NIMS Jaipur once again last year उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया था कि मैनेजमेंट फीस थोड़ी कम कर दी थी, बीस लाख। जी हाँ, जहाँ बाकी लोग पच्चीस पच्चीस ले रहे हैं, इसको कम ही माना जाएगा ना, तो इनका एडमिशन काफ़ी जल्दी हो गया था। <clears throat> देखिए अब पैसिफिक अट्ठाईस लाख, तो एक कैंपस था, दूसरे कैंपस में चौबीस लाख, ठीक है। तो ये ऐसा ब्रोशर आ जाएगा, और चूंकि ये चौबीस पच्चीस लाख रुपए मैनेजमेंट कोटा की फीस है, इसलिए कम मार्क्स में एडमिशन मिलने की उम्मीद रहती है अगर हमारे दो सौ सवा दो सौ की रेंज में नंबर है तो। ओके, सो ये लास्ट ईयर का फीस स्ट्रक्चर था, इस साल का भी कम तो होता नहीं है, जैसा कि हम जान, जानते ही हैं लाख दो लाख का फर्क पड़ता है, तो आप उसके लिए तैयार रहिए। ये वैसे ही दिखा रहे हैं कि जो डेंटल कॉलेज भी आ गए जो, तो काफ़ी रीजनेबल फीस होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है, ठीक है। सो ये है राजस्थान का खेल uh, details. For any information, any help, any support, you can always take our premier counseling. Call us on 9643362320 and we will have, we will start our relationships. मैं बार बार क्लियर कर रहा हूँ लोगों को कि देखिए वो हमारे इतना से टोल फ्री आईवीआर नंबर है। कभी कभार लोगों को ना ये कंसर्न रहती है कि भाई ये भाई ऑटोमेटेड जो नंबर्स होते हैं उसमें पर्सनल टच नहीं होता। मैं खुल के बात करता हूँ, देखिए मैं ही आप लोगों को काउंसलिंग करता हूँ, मैं ही आपके लिए स्ट्रैटेजी बनाता हूँ, तो I am very busy, तो मैं उन लोगों से बात कर पाता हूँ, सॉरी टू से, जो पेड क्लाइंट्स होते हैं हमारे। तो once you become our paid clients, आप मुझसे डायरेक्ट टच में जाते हो मेरे पर्सनल नंबर से। और ये जो नंबर होता है, ये होता है कि to call up our office for the first time and take appointment to talk to me. Okay, so best wishes, best of luck, have a nice day. Rajasthani counselling start. नमस्कार।